कि अब आपके दोस्त आपके साथ शेयर करें हूं मेरी पर्सनल फेवरेट एक छोटी सी राइविडी चलिए स्टार्ट करते हैं तो यहां मैं लूंगी इनारियल तेल रहे हूं दो चमच दो चमच नारियल तेल लिया है मैंने उसके बाद इसमें हम एड करेंगे जो भीरा पर्सनल फेवरेट है लेमन यहां हम सिर्फ हाफ लेमन ही उस करेंगे अब हमें इसे करना है मिक्स अब मिक्स करने के बाद ही कुछ ऐसा दिखाई देगा अब यह जो मिक्स्टियर हमने तैयार किया है इसको बस अपने बालों में आपको अच्छे से लगा लेना है और आदे घंटे के बाद आपको हेरं वाजक करना है उसके चलिए तो बात कर लेते हैं नारियल तेल और नीबू के फाएद होकी इसब पहले नारियल तेल जो है वो हमारे बालों को करनेशन करता है हमारे डल हेर को शाइनी बनाता है और जो लोग कहते कि हमारे बहुत पतले बाल हैं तो उनको रीग्रो भी करता है फ्रीजी हेयर जिनके हो रहा है तो उनको सॉफ्ट करता है और उनका टेक्स्चिर बहुत स्मूध बनाता है और आपके डैमेजड बालो को रिपेर भी करता है अब बात करते हैं लेमन की लेमन आपके स्कैल्प के को कंट्रोल करता है उसके एक्स्ट्रीम प्रडक्शन को रोकता है और लेमन एंटि-फंगल होने की वजए से काफी सारे इशूस को रिजॉल्व करता है जैसे की डेंट्रफ और और एंटि-अक्सिदेंट्स आपकी बालों को सॉफ्टर शाइनी सो गाइज मैंने हेर वाश कर को मैं अपना रिजल्ट्स दिखाती हूँ कि कोकोनट और लेमन को लगाने के बाद सिर्फ आदे घंटे में ही आपको कैसे रिजल्ट्स में तकरीबन दो घंटे हो गये हैं हेर वाश करने के बाद और सिल्की सॉफ्ट हैर तो आप भी आजमाईए आदे घंटे का ये शाइनी सीक्रेट और कमेंट करके मुझे जरूर बताए कि आपका एक्सपिरियंस कैसा रहा मिलते हैं नेक्स वीडियो में आल दे ब्यूटिफुल लेडीज आउट तेर अपना ख्याल वेक्याँ अपने वालो का ख्याल रखिए थैंक्स पो वाचिंग